Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे ब्रेड कटलेट, जो कि बहुत ही इजीली बन जाते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे हमने हाफ के जी बॉयल आलू लिया हुआ है, जिसे हम इस तरह से मैश करेंगे। तो आलू को इस तरह से मैश करने के बाद हम इसका मसाला तैयार करते हैं। दस हरी मिर्च और एक छोटा टुकड़ा अदरक और दस बारह लहसुन की कलियां, इसे हम पीस लेंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, बगैर पानी के हम इसे पीस लेंगे। तो इस तरह से हम इसे दरदरा पीस लेंगे। अब हम मैश किए हुए आलू में मसाले को ऐड करेंगे। साथ ही ऐड करेंगे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और एक टीस्पून चाट मसाला। अब साथ ही ऐड करेंगे दो टेबलस्पून चॉप किया हुआ धनिया। अब इन सारे मसालों को हम अच्छी तरह से आलूओं में मिक्स करेंगे। तो सारे मसालों को आलूओं में मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमने ब्रेड लिया हुआ है। ब्रेड को पानी में इस तरह से डीप करेंगे, अच्छी तरह से प्रेस करेंगे, पानी को प्रेस करके निकाल देंगे। अब हम इसके कॉर्नर निकाल देंगे। तो इस तरह से कॉर्नर निकाल देने के बाद इसमें हम इस तरह से आलू लेके इस तरह से फिलिंग भर देंगे और आहिस्ता आहिस्ता इस तरह से पैक करेंगे दबाते हुए। अच्छी तरह से पैक करेंगे, वरना ऑयल में हमारे कटलेट खुल जाएंगे। तो इस तरह से हम कटलेट को तैयार करेंगे। तो इसी तरह से हम सारे कटलेट बना लेंगे। ब्रेड को पानी में इस तरह से डिप करेंगे और प्रेस करके कॉर्नर निकाल कर इस तरह से आलू की फिलिंग भर देंगे और दबाते हुए आहिस्ता आहिस्ता पैक करेंगे। तो सारे कटलेट को हम इसी तरह से बना लेंगे। ऑयल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल गर्म होने पर हम इसमें कटलेट को डाल देंगे। जो हिस्सा हमने पैक किया था वो हिस्से को हम नीचे डाल देंगे और इस तरह से चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे हम फ्राई करेंगे और इसी तरह से बैक साइड से भी चार से पाँच मिनट हम फ्राई करके निकालेंगे इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने पर। तो इस तरह से फ्राई करने के बाद गैस की फ्लेम को हम हाई पे लेंगे और इसे क्रिस्पी करेंगे। इस तरह से कटलेट हमारे रेडी हो चुके हैं, टेस्टी एंड डिलीशियस। देखिए कितने क्रिस्पी हो चुके हैं। अगर आपको हमारे ब्रेड कटलेट की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.